अगर मैं मादासा नी को मैं स्किप कर दू तो आप होगी दिख जाती है मादासा दा मागरे दासा लेकिन दानी सामा इशाद को जैसे ही लगाएंगे दानी सागा मादानी दा मानी दा मापादगा मागरे सा नमस्कर दोस्तों आप सबीका स्वागात और अविनन्दन आज इस मुबारक माके पर हमारे जनम दिन के अफसर पर आपके लिए राग बागेश्री की सोगात जी हाँ दोस्तों बनारस घराने की एक भूत ही गजब की बंदिश पंडित रामाश्रे जहाँ जी की ये बंदिश है और हम सब जानते हैं उनका जो बंदिश की जो कमपोजिशन्स थी ऐसी ऐसी वो बना कर गए हैं और ये जो बंदिश है ये संपूर्ण राग बागीश्री क दर्शन करवाती है हमें तोस्तों इसकी जो PDF है complete PDF आपको टेलिग्राम ग्रूफ पर मिल जाएगी राग के 10 लक्षन मतलब राग बागीश्री के 10 लक्षन जो मैं डिसकस करूँगा आज जनम दिन पर 22 सितंबर 2022 को वो प्लस बंदिश की नोटेशन आपको निशुलक free of cost टेलि सा भी फायदा होता है तो आपकी थोड़ी सी भी contribution इस सेवक के लिए बहुत काम आ सकती दोस्तों so you can support me and 2020 में आपको ध्यान होगा दोस्तों जब कोरोना के टाइम में हम आये थे तो मैंने यमन का medal दिया था आपको ये देखिए जब हम 2021 में आये था तो मैंने किरवानी रू आपको देना चाहूंगा कि एक रोहित कटारिया Music Academy एप्लीकेशन प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों अपनी एप्लीकेशन मैंने लांच कर दी है आज अपने वर्थेडे पर आपको एक खुश कबरी सुना रहा हूं तो आप उसको डाउनलोड जरूर कर लीजेगा प्ले स्टोर से उस पर आप जाएंगे आप माई स्टोर पर जाएंगे तो उस पर मैंने अलग-अलग कोर्स डिजाइन करने की कोशिश किये उसमें से मैंने बॉलीवोट सॉंग बॉलीवोट सिंगिंग का तो एक कोर्स लाउंच भी कर दिया है दस वीडियो आप को मिलेंगे उसमें और बहुत ही nominal cost मैंने fees रखी है तो आप वीडियो के साथ PDFP उसमें डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों और संगीत का आनंद लेकर अपनी knowledge बढ़ा सकते हैं तो application जरूर डाउनलोड कर लीजेगा उसका link मैंने description में दिया है इसके साथ साथ दोस्तों दो नई batch भी launch करने जा रहा हूँ 5 October से राग यमन को नवन कर देवे ABCD of राग नई राग स्टार्ट करेंगे और रेट्रो सॉंग batch जैसा कि मैंने पहले भी announce किया था 2 October से अगर आपको 60s, 70s, 80s के सॉंग सीखने राग बेस्ट तो आप वो batch भी join कर सकते हैं इसी शुपकामना के साथ और आपका आशिरवाद लेते वे शुरवाद करते हैं राग भागेश्री के लक्षन से और फिरिय बंदिश को सीखेंगे वीडियो को शेर जरूर कर देना PDF का फायदा जरूर उठा लेना और टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लेना तो देखिए राग भागेश्री बहुत ही मीठा राग है मद्यरात्री का ये राग है गर्नी इसमें दोस्तों कोमल है इसलिए काफी थाट है अब देखिए इसका जो जारो अबरो है कित्ती खुपसूरती से इस राग की कंपोजिशन की गई है निशा गा माधा निशा सा निधा माधा गा मागरेश्री तो आप देखिए निशा गा माधा निशा आप देखिए जड़ते टाइम एक तो रिशाब वर्जित है पंचम वर्जित है जिससे आरो में आप देखिए जाती इसकी ओडव है निशा गा माधा निशा अब रो देखिए रिशा पे शड़च का कण है ये स्वर संगती एक विशेश अपना इसमें इंपोर्टेंस रखती है मापाधगा पौ सिरफ इत्ता ही आएगा मतलब पौ नेगलिजेबल है इस राग में ना के बराबर मापाधगा मागरे साँ इस कारण से इसमें जो संबाद है वो शड़ज और मध्यम का है दोस्तों क्योंकि पौ ना के बराबर लगता है कहीं शास्त्रकार रिशप का भी आरो आत्मक परियोग लेते हैं लेकिन चलन में ज़्यादा थर और अब जाती मनते हैं और अवरो में आप देखिए सातो स्वर अब इसकी मुखे स्वर संगती देखिए जिससे राग स्पश्ट होता है दोस्तों अब ये धगा की संगती ये बागेशरी अंग कहलाता है गापे मध्यम का कंड बहुत सुन्दर लगता इस राग में धा मगा और मगा मगा की डबलिंग जो की इसके संप्रकरतिक राग भी इंपलासी में भी आती है तो कंबाइन कीजे इस स्वर संगती को देखिए रटने की जुरुत नहीं है राग की पकड़ को सिर्फ हमको आत्म साथ करना है जैसे किसी राग जैसे किसी गाने की धुन हम याद करते हैं दोस्तों उसको रटते नहीं है उसको धुन की तरह हम आत्म साथ करते हैं दनी सामा गा मैधनी धर्मा पधा गा मागरे साथ इसमें शब्द डालके भी आप इसको और अच्छे से आत्म साथ कर सकते हैं बागिश्वरी को समझो यारो पंचम का अल्प प्रयोग है ऐसे भी इंटरस्टिंग तरीके हमको डूढने चाहिए एक राक को समझने के लिए फिर वादी समवादी की जहां मैं बात करूं मध्यम इसका बहुत इंपोर्टेंट स्वारा आप देखिए अल्टिमेटल एम रेस्टिंग ओन मा विद नो रिस्टिक्शन इदर इन आरो इदर इन आवरो तो मध्यम की बहुत इंपोर्टेंस है इसमें इसलिए वो वादी स्वार है और अगर मध्यम वादी है तो समवादी वट अफ्कॉस शड़ा जोगा दोस्तों क्योंकि वादी समवादी में या तो तीन या चार स्वरों का गैप होना जरूरी है इस पर 40 प्रिंसिपल्स वाब बात कर देजी इसकी थाट की बात करो दोस्तों तो क्योंकि गर्नी इसमें कोमल है तो इसमें काफी थाट दिखता है क्योंकि स्वर सामने के अनुसार क्योंकि गर्नी कोमल है तो इसका थाट काफी हो जाएगा दोस्तों जिसको हम डोरियन स्केल करते हैं इसके बाद अगर मैं दोस्तों बात करूँ इसके गायन समी की तो ये मध्यरात्री का राग है बहुत ही गाया बजाए जाता है इसी टाइम पर और इसकी जाती मैंने आपको बताई दी और अब राग देखिए आप पुरवांग प्रधान ता अगर theoretical अगर मैं देखू इसको अगर आप exam दे रहें तो पुरवांग प्रधान राग है लेकिन तीनो सब्तकों में इसका बरावर विस्तार होता है तो practically तीनो सब्तकों में ये राग खिलती है लेकिन theoretically पुरवांग वादी राग है वो आप इसकी स्वर संगतियों से देख लीजिए राक स्पष्ट कैसे हो रहा है क्योंकि पुर्वांग में ही स्पष्ट हो रहा है दूसरा मध्यम स्वर पुर्वांग का है तो इस कारण से ये पुर्वांग वादी रहा है हाला कि शड़ज मध्यम और पंचम पूरवांगवादी स्वर भी है उतरांगवादी स्वर भी है यह हम सब जानते हैं मेरे पहले के अगर आपने लेक्चर्स देखें तो आपको यह चीज पता होगे इसके रस की बात करूँ दोस्तों तो भक्ती रस प्रधान ये राग है क्योंकि इसमें एक आप देखेंगे सीरियस नेसी है तो भक्ती की फीलिंग ज़्यादा इसमें हमको कमपोजिशन्स में देखने को मिलती है having said that ऐसी भी बंदिश हैं जिसमें श्रिंगारिकता भी दिखती है आजारे परदेसी फिर छेडी रात बात फूलों की ये आगे मैं चर्चा करूँगा इस पे लेक्चर मैं दूँगा राग बागेश्री बेस्ट बॉलिवूट सॉंग बेरहल आपको समझ आए इसका रस बक्ती रस प्रदान ये राग है फिर नियरबाय राग की बात करूँ मतलब इसके पास का राग जिसको मैं संप्रकरतिक राग भी कहता हूँ तो वो राग है भीमपलासी कारण क्या है लोजिक समझ लीजे देखे रटने की कोई जुरुत नहीं मेरा चैनल है वो आपको MQ डेवलप करने के लिए musical quotient एक एक चीज़ को आत्म साथ करकर उसको logically समझ कर अगर आप रियास करेंगे तो आपको आनन्द आएगा ब्रेन पे ज़्यादा आपको जोड देने की जुरुत नहीं पड़ेगी अब देखिए ये स्वरसंगती भीमपलासी में भी आती है लेकिन अब ये धनी सा भीमपलासी में नहीं आता क्योंकि भीमपलासी के आरों में देवत वरजीत है भीमपलासी पहली बात पंचम भूत इंपोर्टेंस रखता है हमारी भीमपलासी में जो की इसमें ना की बराबर लगता है तो यहां से ही राग अलग हो जाता है लेकिन मौगा मौगा की डबलिंग वादी समवादी दोनों की सेम है है ना दोस्तों इस कारण से ही संप्रकर्तिक राग की कोटी में आ जाता है वैसे एक और राग है राग आप होगी आप देखिए अगर मैं मैं देखिए नी को मैं स्किप करती हूँ तो आप होगी दिख जाती है मैं देखिए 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 लेकिन देखिए लिशाद को जैसे ही लगाएंगे दनी सागा मा दनी धा मा नी धा मा पाधगा मा गरे साग तो बागे श्री सपस्ट हो जाती है तो ये दो पास की राग की बात की important phrases जो की दस वा लक्षन है क्योंकि दस लक्षन में हर राग मैं आपको बताता हुआ चलता हूँ जबी भी एक राग सिखाता हूँ तो important phrases देखे आप दनी सामा बार बार इस राग की शोबा बढ़ाएंगी ये combinations दनी सामा फिर का माइधा मा फिर माइपधा गर ये speciality है इसकी मापधा गर राम रंग जी की बंदिश में भी ये चीज़ आपको मैं दिखा दूँगा ये अंत्रे की जब हम इसके स्थाई और अंत्रे जब एक राग के हम याद करते हैं तो ये स्वरसंगती बार बार इस राग में आती है और इस राग की सुन्दरता बढ़ाती है इन दस लक्षणों को ध्यान में रखते हुए अब बंदिश आपको मैं सिखाता हूँ बनारस कराने की बंदिश पंडित गामाश्रे जाजी का मैं नाम बार बार इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरा भूत मारक दर्शन इनके जो शास्त्र पक्ष से उतावा आया है अभिनाव गितांजली मैं बुक रिकमेंट करूँगा अला कि अलग से इसका मैं लेक्चर बनाऊंगा लेकिन ये पांच जो इनके किताबों की जो सेट है मैं रिकमेंट करना चाहूँगा अपने दिल से आप सभी के लिए जरूर आप पढ़िएगा पैरहाल बंदिश की जो शब्द है नोट कीजे स्थाई देखिए अब घर जाने दे मोहें कूवर कनाई मानो हमारी बंदिश की स्पेशलिटी बारवी मातरा से उठती है इसका मतलब पांच मातरा का आप देखेंगे इसका मुखड़ा है अंतरा देखिए कर जो रत हूँ पैया परत हूँ छाड़ो डगर राम रंग मेरो राम रंग मतलब जो की पैन नेम है हमारे राम आश्रे जाजी का सुधर सुजान एहो बनवारी अब घर जाने दे मोहें तो आप आपने यह नोट कर लिए नोट नहीं भी किया है तो पीडिएफ आपके लिए उपलव्द है टेलीग्राम गुरूप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो आप देखिए बंदिश बारवी मातरा से उठती है लेकिन पहले कंपोजिशन सीखते है देखिए अब घर जाँ आने दे मौहें अब देखिए अब घर सागा माधा था यहाँ पे दुगों नहीं माधा था अब घर जाँ आने दे मौहें बंदिश बारवी मातरा धा दिन दिन दा दा दिन दा दा तिन दिन अब घर जाँ धैवत पर इसका सम रखा है पंडित जी ने तो अब घर जाँ आने दे मौहें यह मौगा मौगा की डबलिंग जो मने बताई यह बीमपलासी में भी है और बागेश्री में भी है लेकिन बागेश्री में आप देखेंगे थोड़ा धीर देता है मागा मागरेसा बहुत इंपोर्टेंस है कोमल गंधार की बागेश्री में जबकि कोमल गंधार इता ज्यादा इंपोर्टेंस नहीं रखता हमारी भीमपलासी में मापगारेसा बनी सामागापा माप सामापा की बहुत इंपोर्टेंस हो जाती है मैंने भीमपलासी में देखिए मदन मौन जी की रचनाय वताई है उसका लेक्चर का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिये जरूर देख लेना रविंद्र जैन साब उनकी भी रचना मैंने आपको सिखाई है इंपलासी में वो जरूर देख लेना आभोगी पर भी दो लेक्चर है आभोगी कानड़ा अलग है आभोगी अलग है दक्षिन भारत का राग है आभोगी उसमें कानड़ा अंग जोड़ दूँ तो आभोगी कानड़ा हो जाती है इन पर भी लेक्चर दे रखा है लिंक डिस्क्रिशन में है रिलेटिड लेक्चर जरूर देखा कीज़े दोस्तों इससे आपका ग्यान में वर्धन तो हो गई लेकिन आप चीज़ों को कोरिलेट भी कर पाएंगे आपका जो फ्रेमबर के वो बढ़ेगा अब ज़्यादा बात नहीं करूँगा वरना आप कमेंट करोगे कि यार ये बोलता बहुत है बोलना पढ़ता है ना दोस्तों संगीत में सेवा सफल कैसे होगी कोवर कनाई अब देखिए गरेशा निदा कोवर कनाई मानो हमारी तान कानन देखिए गरेशा निदानी सामा गामा धनी दसानी धमा गरेशा अव घर जाँ आने दे मोही पूरा इस थाई गाता हूँ अब घर जाँ आने दे मोही इत्ता लगे हातों दोस्तों शुब काम में देरी क्यों इसको तालवा तरीके से भी गालेते हैं जो BPM है मेरा 140 है दोस्तों पहले काले से आपको सिखा रहा हूँ शड़ज मध्यम का संबाद है पूरा पैरामीटर ये देखिए आपकी स्क्रीन पर आ रहा है इसी पर ही आप प्रेक्टिस कर सकते हैं तो देखिए दा दिन दादा दिन दादा दिन दादा दिन अब घर जाँ आने दे मौहे अब घर जाँ आने दे मौहे अब घर जाँ आने दे मौहे सागा मधधनी धर मागा मगरे सारे सागा मधधनी धर मागा मगरे सारे सागरे सानी धर नी सागा मगरे सानी धर मागरे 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 सानी धर म समाज आ रहा है कि नहीं बंदिश कैसी लग रही है कमेंट जरूर कीजेगा सपोर्ट जरूर कीजेगा दोस्तों अंत्रे की तरफ लेके चलता हूँ जो की बारवी मात्रा से ही उठ रहा है शब्द आपने नोट करी लियोंगे बंदिश का स्थाई और आंत्रा ये इंपोर्टेंट फ्रेजिस हमको नोट करने चाहिए बंदिश मार्क दर्शन करता है अगर आपको सीखने का बंदिश आपकी स्क्रीन पर आ रही है बारवी मात्रा से उठ रहाएगी नहीं धा दिन दिन दा दा दिन दा दा तिन दिन कर जो रता हूं गामाधा निधसासा धा के बादे का वगरे गामाधा निधसासा पैयां परत हूं कर जो रता हूं पैयां परत हूं कर जो रता हूं दोनों लाइनों को कनेक्ट कीजे गामाधा निधसासा निसा निसरेसा धसा निधसा कर जो रता हूं कर जो रता हूं उखड़े को सजा भी सकते हैं कर जो रता हूं पैयां परत हूं वो जो मापधा की जो स्वर संगती की बात कर रहा था छाड़ो डगर रामरंग मेरो निधा मापधा गर मागरेसा रेसा अबरो आत्मक प्रयोग है तो स्थोरी शब्का रे गानी लेरा रे लगा कर शड़च पर ही आ रहा हूं निधा मापधा गर मागरेसा रेसा छाड़ो डगर रामरंग मेरो सुधर सुजान एहो बनवारी अब गर जान तो नोटेशन आप देखिए जो स्थाई की जो सेकंड लाइन है वो आंत्रे की थर्ड लाइन से मिलती है गरेसा निधानी सामा गामाधा निदसा निधामा गरेसा सुधर सुजान एहो बनवारी अब गर जान आने दे मोहें कुवर कनाई मानों आमारी कर जो रता हों पैया परता हों छाड़ो नगर राम रंग मेरो सुधर सुजान एहो बनवारी सागामाधा निधामा माग गारे सारे सा बरे सा निधनिसा मागा माधा निदा सा निदा मागरे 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 सा निदा तो देखिए शास्त्र को आत्मसाथ करने से पूरी राख की छवी बैठती है हमारे दिमाग में इसलिए मैं शास्त्र भी गाता हूं और बहुत सारे इस्टूमेंटलिस्ट मेरे सब्सक्राइबर्स हैं ौन मेरे भाईयों को वैनों को बहुत हेल्प मिलती है इसलिए मैं गानों के साथ बंदिश के साथ शास्त्र भी गाता हूं चलिए बंदिश गाते हैं फिर शास्त्र गाते हैं आनों आमारी कर जो रता हूं पैयां परता हूं कर जो रता हूं सानीधमा गामा दनिसा कर जो रता हूं पैयां परता हूं छाड़ो डगर रामरंग मेरो छाड़ो डगर रामरंग मेरो सुधर सुझान एहो बनवारी अब धर तालबद तरीके सर्वंदिश को नचाते हैं शास्त्र के सह हीद सागा माधा निधार्मा मागा माघरे सा डे सा शास्त्र काथे हैं गामाधा, निदसासा, नीचा, नीचारे शाथ, साथषा नीधा मापाद का. मागरे सारे सा नीधा मापधा का मागरे सारे सा गरे सा नीधा नीशा मागा माधा नीधा सा नीधा मागरे सा अवगर या आने दे मोहे सानि सा दनी सा गा मा था गा मा था गा मा आवदर जा तो ऐसे छोटे-छोटे फ्रेजिस लेने का संस्कार हमें डैबलप करना है तो ये एक संगीत में सेवा हमारे जनल दिन के अफसर पर हमने कोशिश की चैनल को सपोर्ट जरूर कीजेगा इसका आप ठैंक्स के रूप में भी सपोर्ट कर सकते हैं पॉर वॉलेंटरी कॉंट्रिबुशन्स मैंने उसका नमबर भी पिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों इससे के जो रिलेटेड लेक्चर हैं वो जरूर देखिएगा और आपको डिटेल में संगीत सीखना है तो अब मेरी एप्लिकेशन भी आ चुकी है उसमें अगर आप ऑनलाइन क्लासिस नी जोइन कर पाते हैं तो वीडियो मेरे डिटेल्ड वीडियो जो मेरे बनाएगे नोटेशन के सहित पीडियेफ के साथ मेरी एप्लिकेशन पर उपलब्ध है जरूर इंस्टॉल जरूर कर लीजेगा उसमें बॉलिवट सिंगिंग के छे लताजी के सौंग्स चार किशोरदा दस सौंग का पैकेज तो मैंने भी कर दिया है उसमें बहुत ही नॉमिनल कोस्ट भी रखा है डिस्काउंट भी अविलेबल है आप एप्लिकेशन पर जाएंगे आपको अच्छे से समाझ आएगा बेनिफिट लीजे और ऑनलाइन क्लासेस आप जानते हैं पांच अक्टूबर को यमन को नमन करते वे स्टा और दाके या फिर आशा जी के तलत मह्मूत साब के मदन जी की कंपोजिशन सोचा शंकर जैकिशन हो चाए ओपी नईयर साब हो एसडी वर्मन आडी वर्मन जी हर एक को केंद्रित करते वे हमारे राक संगीत को लिंक करते वे आपको रेट्रो सॉंग में फायदा 100% मिलेगा अब बाकी रिवियूस का भी मैंने लिंक अपने स्टूडेंट्स का दे रखा है वो भी जरूर देख लीजेगा ओम शांती दौाओं में याद रखिएगा जनम दिन की अफसर पर ऐसे ही आगे भी लेक्चर्स दाता रहूंगा ओम शांती